Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। पिछले साल सितंबर के महीने से prime minister of Canada Justin Trudeau Bharat के ऊपर यह एलिगेशन लगाते हुए आए हैं कि हरदीप सिंह Nijjar के असैसिनेशन के पीछे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का हाथ था। एक जो बहुत बेसिक क्वेश्चन दिमाग में आ सकता है कि आखिर में एक आदमी के असैसिनेशन के पीछे किसी भी देश का प्राइम मिनिस्टर क्यों पड़ा हुआ है और वो क्यों Bharat के साथ अपने संबंध को खराब करना चाहता है। हरदीप सिंह Nijjar का अगर आप ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे तो मालूम पड़ेगा इसके ऊपर बहुत सारे क्रिमिनल एक्टिविटीज में डायरेक्टली और इनडायरेक्टली शामिल होने के प्रूफ है। और उसके बाद ये जिस तरीके से Canada एंटर करता है ये तरीका भी इलीगल था। उसके बावजूद जस्टिन ट्रूडो बढ़ चढ़कर हरदीप सिंह Nijjar के असैसिनेशन में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ब्लेम कर रहे हैं। तो अगर किसी भी देश का प्राइम मिनिस्टर इस हद तक जाता है तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई वजह तो बिल्कुल होंगे। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि आखिर में क्या वो पॉलिटिकल वजह है जिसके कारण जस्टिन ट्रूडो Bharat के साथ अपने संबंध तक को खराब करने को तैयार है। इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। क्योंकि जस्टिन ट्रूडो Canada के प्राइम मिनिस्टर हैं तो कोई भी पॉलिटिशियन तभी तक रेलिवेंट रहता है जब तक उसके हाथ में पावर हो। अगर उसके हाथ में पावर नहीं होता है तो उसका इंपॉर्टेंस खत्म हो जाता है। और उसके बाद अगर हम बात करें तो Canada में पिछला चुनाव 2021 में हुआ था और अगला चुनाव जो होने वाला है वो 2025 में होने वाला है। अभी जो करंट पॉलिटिकल पार्टी Canada को रूल कर रहे हैं वो है लिबरल पार्टी और new democratic party. New democratic party हम कह सकते हैं कि इसके जो मेजॉरिटी ऑफ मेंबर्स हैं वो सिख हैं और किसी टाइम पे वो Bharat से माइग्रेट होके Canada जाते हैं और आज के डेट में वो लोग Canada में एक बहुत ही पावरफुल ग्रुप का हिस्सा बन गए हैं और बहुत हद तक सरकार किसकी बनेगी ये डिसाइड करते हैं। और उसके बाद अगर हम बात करें तो Canada के पार्लियामेंट में टोटल 338 सीट्स हैं, जिसमें कि लिबरल पार्टी यानी कि जस्टिन ट्रूडो के पार्टी के पास है 159 सीट्स और बहुमत में आने के लिए इनको चाहिए 170 सीट्स। तो 11 सीट जो इनके पास है वो है न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी का। न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी बढ़ चढ़कर खालिस्तान मूवमेंट को सपोर्ट करता है और इनके संबंध बहुत ही अच्छे हैं पाकिस्तान के आईएसआई के साथ। एक बात मैं बहुत ही क्लियर और बहुत ही स्पष्ट कर दूं कि हमें किसी भी तरीके का एक्सट्रीमिज्म को कभी भी प्रमोट नहीं करना चाहिए, चाहे वो बातों का एक्सट्रीमिज्म हो चाहे वो रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म हो। अगर आप खालिस्तान मूवमेंट को बहुत ही न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि वैसे सभी लोग खालिस्तान मूवमेंट को सपोर्ट करते हैं जिनका कि कोई कनेक्शन Bharat से आज के डेट में रह ही नहीं जाता है। ये सारे के सारे लोग ऑलमोस्ट एनआरआई हो चुके हैं। आप एक बहुत ही बेसिक एग्जाम्पल से समझिए कि कोई भी एक सिख फैमिली या एक कम्युनिटी जिनका एक बहुत ही अच्छा बिजनेस चल रहा है उड़ीसा में या मे बी बिहार में, वो सिख फैमिली क्यों चाहेंगे कि वो अपना बिजनेस को छोड़ के एक सेपरेटिस्ट मूवमेंट का हिस्सा बने। और उसके बाद अगर हम एक बहुत ही प्रैक्टिकल तौर पे सोचें और एक बहुत ही एक्सट्रीम एग्जाम्पल लें जहां पे अगर हम ये मान भी लेते हैं कि किसी भी तरीके से खालिस्तान बन जाता है तो इससे एक जो नॉर्मल सिख है उसको क्या बेनिफिट मिलेगा। वैसे लोगों के हाथ में पावर जाएगा जो आज के डेट में खालिस्तान मूवमेंट को लीड कर रहा। और दोबारा याद दिला दूं कि ये जितने भी जो खालिस्तान मूवमेंट को लीड करते हैं या सपोर्ट करते हैं, इन सभी के मोर और लेस जो ताल्लुक है उन सभी देशों के साथ है जिसका कि Bharat के साथ रिलेशन अच्छा नहीं है। उसके बाद हमारे पास एक बहुत ही क्लासिकल एग्जाम्पल है पाकिस्तान का, जिसको बनाने के पीछे का ये जो एजेंडा था वो रिलीजन था। तो हमारे पास ऐसे मल्टीपल एग्जाम्पल्स है जिसको देख के हम समझ सकते हैं कि वैसे देश Bharat में हर वक्त एक ग्रुप को क्रिएट करके रखेंगे जो Bharat को तोड़ने की बात करेंगे, और ये खालिस्तान मूवमेंट वाले भी कुछ वैसे ही करते हैं कि अपने पॉलिटिकल एजेंडा को साधने के लिए उसमें बहुत ही अच्छे तरीके से रिलीजन का मिक्सअप करते हैं और एक बहुत ही जहरीला विचार को फैलाते हैं। इसी महीने के तीन और चार तारीख के बीच में Canada पुलिस ने तीन लोगों को अरेस्ट किया जिनका नाम था करण बरार, कमलप्रीत सिंह और करणप्रीत सिंह, जिसके बारे में ये क्लेम है, ध्यान रखिएगा अब तक क्लेम है कि इन लोगों का किसी भी तरीके से हरदीप सिंह Nijjar के असैसिनेशन में रोल था। अब तक कहीं से भी ना तो गवर्नमेंट ऑफ Canada ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ किसी भी तरीके का हरदीप सिंह Nijjar के असैसिनेशन को लेके कोई डिटेल्स शेयर किए हैं जहां पे ये पुख्ता तरीके से कहा जा सके कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के एजेंट्स का हाथ था हरदीप सिंह Nijjar के असैसिनेशन के पीछे। लेकिन वहीं अगर आप हरदीप सिंह Nijjar का बैकग्राउंड चेक करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि ये बढ़ चढ़कर वो सारे काम करता था जो काम Bharat के सोवरेंटी को खतरा पहुंचाता। ये वही Canada यूएस है जो बढ़ चढ़कर अपने देश को बचाने की बात करते हैं, लेकिन वहीं पे जब दूसरे देश की बात होती है तो ये लोग चुपचाप मौन धारण कर लेते हैं। उसके बाद अगर आप इसी आर्टिकल को रेफर करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि ये ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया गया है Canada पुलिस के द्वारा, जहां पे ये बहुत ही साफ और स्पष्ट शब्दों में कहा जा रहा है कि इनके पास ऐसा कोई भी ट्रेसेस नहीं है जिन तीन लोगों को इन लोगों ने उठाया है उसके और हरदीप सिंह Nijjar के असैसिनेशन के बीच में। तो कहने का मतलब है कि जस्टिन ट्रूडो सिर्फ और सिर्फ अपने आप को सत्ता में बना के रखने के लिए वैसे एलिमेंट्स को सपोर्ट कर रहे हैं जो किसी ना किसी टाइम पे Canada को भी खतरा पहुंचाएगा। और उसके बाद इन तीनों को जो अरेस्ट किया गया इनके ऊपर फर्स्ट डिग्री मर्डर और कॉन्स्पिरेसी टू कमिट मर्डर का चार्जेस लगाया है और इसके बारे में भी अब तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ कोई भी डिटेल्स शेयर नहीं किया गया है। उसके बाद अगर एक दूसरा मीडिया एजेंसी की बात की जाए जिसका नाम है ग्लोबल न्यूज, उसके हवाले से एक खबर है जहां पे ये बताया जा रहा कि ये जो तीनों स्टूडेंट थे ये Canada घुसते हैं स्टूडेंट वीजा के ऊपर, लेकिन इनके पास भी ऐसा कोई ठोस प्रूफ या पुख्ता जानकारी नहीं है कि इन तीन लोगों का हरदीप सिंह Nijjar के असैसिनेशन में कोई रोल था या नहीं था। और ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं कि पिछले साल के जून के महीने से लेके अब तक Canada पुलिस इसी असैसिनेशन के पीछे पड़े हुए हैं, लेकिन हम कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट एक साल होने वाले हैं और अब तक किसी भी टाइप का कोई इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ शेयर नहीं किया गया है। अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि जस्टिन ट्रूडो अपने आप को Canada का प्राइम मिनिस्टर बनाकर रखना चाहते हैं और उसके लिए इनको एनडीपी पार्टी का सपोर्ट चाहिए। एनडीपी पार्टी वही है जो बढ़ चढ़कर खालिस्तान मूवमेंट को सपोर्ट करते हैं और हरदीप सिंह Nijjar का एक बहुत ही अच्छा कनेक्शन था एनडीपी पार्टी के साथ। तो कहीं ना कहीं जस्टिन ट्रूडो सत्ता में इसीलिए बने हुए हैं क्योंकि एनडीपी इनको सपोर्ट करता है। और अब तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ इन तीनों के बारे में कोई भी पुख्ता जानकारी शेयर नहीं किया गया है कि एग्जैक्टली इनका क्या रोल था। तो हम कह सकते हैं कि बहुत हद तक जस्टिन ट्रूडो का ऑब्सेशन हरदीप सिंह Nijjar के असैसिनेशन को लेके Canada और Bharat का रिलेशन खराब कर रहा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.